हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल harshwetasinghkvsuptgt पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, एक बार फिर मैं आपके लिए फिजिकल एजुकेशन का वीडियो लेकर आ गई हूँ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। तो आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है फिजिकल एजुकेशन, जो कि हमारी एक सीरीज़ चल रही है, ठीक है। ये हमारी एक सीरीज़ चल रही है, ये हमारा सीरीज आपका आज का वीडियो का थ्री है, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने फोर्टी क्वेश्चन को कवर करा, करा है, आगे उसी को कंटिन्यू मैं कर रही हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। तो आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है और इस सीरीज का फोर्टी वन क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का अध्यक्ष कितने वर्षों के लिए चुना जाता है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का अध्यक्ष कितने वर्षों के लिए चुना जाता है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। तो इसका ऑप्शन है चार वर्ष, दो वर्ष, बारह वर्ष, आठ वर्ष। तो इसका राइट आंसर है आपका आठ वर्ष, ठीक है। राइट आंसर है इसका आठ वर्ष। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, सीपीआर का फुल फॉर्म क्या है? सीपीआर का फुल फॉर्म, यहाँ ध्यान दीजिएगा, सीपीआर का फुल फॉर्म पूछा गया है, क्या है? तो इसका ऑप्शन है cardiopulmonary rehabilitation, cardio pulmonary retention, cardiopulmonary resuscitation और इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है हमारा, एक सेकेंड, आपका option number C, cardiopulmonary resuscitation, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का महत्व निम्न है। पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का महत्व निम्न है। इसका ऑप्शन है पाठ्यक्रम में प्रगति, खाली समय का सदुपयोग, सामाजिक विकास, उपरोक्त सभी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी, यानी कि पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का महत्व क्या किस लिए होता है कि वह पाठ्यक्रम में प्रगति भी दे, करता है, देता है। तो पाठ्यक्रम जो होता है उसमें प्रगति देता है, खाली समय का सदुपयोग भी करता है और सामाजिक विकास भी होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, इन्वर्जन किस जोड़ पर होने वाली क्रिया है? इन्वर्जन, इन्वर्जन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इन्वर्जन पूछ रहा है, ठीक है। इन्वर्जन किस जोड़ पर होने वाली क्रिया है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन है आपका टखना, घुटना, गर्दन, कंधा। तो इसका राइट आंसर है हमारा टखना, ठीक है। इन्वर्जन जो होता है, जो अंदर की तरफ मुड़ता है, ये हमारे टखने की, टखने पे ये आपकी जोड़ वाली क्रिया है, ठीक है। जो टखने वाली जोड़ होती है वहाँ पे ये क्रिया होती है इन्वर्जन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, मनोरंजन का उदाहरण है। यहाँ पे उदाहरण हो जाएगा, ठीक है। मनोरंजन का उदाहरण है, इसका ऑप्शन है ड्रिल, सेमिनार, कार्यशाला, सिनेमा देखना, ये सभी।
तो इसका राइट आंसर है आपका सी, सिनेमा देखना। ठीक है, ये सारे तो आपके फिजिकल वर्क भी हो जाएंगे, आपको इस पर ध्यान रखना कि सिनेमा देखना आपका एक मनोरंजन होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, वैदिक काल में मनोरंजन का क्या साधन थे? वैदिक काल में मनोरंजन के क्या साधन थे? ऑप्शन है इसका घुड़सवारी और दौड़, खेलना, नाचना, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है हमारा घुड़सवारी और दौड़। वैदिक काल में ध्यान दीजिएगा, यहाँ वैदिक काल पूछा है तो वैदिक काल में मनोरंजन के साधन पूछा है, तो इसमें आपका घुड़दौड़ घुड़दौड़ और दौड़ होता है, घुड़सवारी और दौड़। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, यदि विद्यार्थी, ठीक है, यदि विद्यार्थी गलती करता है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इसका राइट आंसर है डांटना चाहिए, दंडित करना चाहिए, माता पिता से शिकायत करनी चाहिए या मार्गदर्शन करना चाहिए। तो जैसा कि देख के ही समझ में आ रहा है इसमें आंसर क्या हो सकता है, एक सेकेंड, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, मार्गदर्शन और परामर्श देना, मार्गदर्शन और परामर्श देना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, मंद और तीव्र गति किससे संबंधित है? मंद और तीव्र गति किससे संबंधित है? इसका ऑप्शन है गति, सहनशीलता, शक्ति, लचकता। तो इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, सहनशीलता। मंद और गति, मंद और तीव्र गति आपका सहनशीलता से संबंधित है। ठीक है, पहले मंद किया जाता है, फिर इसके बाद से आपका इसका तीव्र वर्क करा जाता है, तभी इसमें सहनशीलता विकसित होती है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, एक सेकेंड, एक छूट गया क्या, ठीक है, चलिए फोर्टी एट आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन है, शारीरिक शिक्षा, ठीक है, शारीरिक शिक्षा में व्यवहारिकता, दक्षता तथा वह किस सिद्धांत का मूल मंत्र है? ठीक है, यहाँ पे कुछ छूटा है। शारीरिक शिक्षा में व्यवहारिकता, दक्षता किस सिद्धांत का मूल मंत्र है? तो इसका ऑप्शन है प्रकृतिवाद, प्रयोगवाद, आदर्शवाद, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आपका प्रयोगवाद। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, किस हड्डी को कॉफ कहा जाता है? किस हड्डी को कॉफ कहा जाता है? इसका ऑप्शन है फिबुला, फीमर, ह्यूमरस, कैल्किनम। तो इसका राइट आंसर है हमारा आपका किस हड्डी को कॉफ कहा जाता है? इसका राइट आंसर है आपका फिबुला। ठीक है, फिबुला को आपका कॉफ कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, सभी अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धा किसके अंतर्गत आती है? तो इसका ऑप्शन है आपका I A A F, I O A, A A F I या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, कबड्डी खेल में कितने ऑफिशियल होते हैं? कबड्डी खेल में कितने ऑफिशियल होते हैं? इसका ऑप्शन है सेवन, फोर, एट, टू। इसका राइट आंसर है, क्लिक ही नहीं हो रहा है, चलिए इसका राइट आंसर है option number A seven. Kabaddi खेल में आपके सेवन ऑफिशियल होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, सांख्यिकी का पितामह किसे कहा जाता है? सांख्यिकी का पितामह किसे कहा जाता है? इसका ऑप्शन है बाउले, कैंडल, एचएनवाल, कॉनोर। तो इसका राइट आंसर है हमारा एच एन वाल। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। सांख्यिकी के ये पितामह है आपके एच एन वाल। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, इनमें से कौन सा शिक्षण योजना का सिद्धांत नहीं है? इनमें से कौन से शिक्षण सिद्धांत, शिक्षण योजना का सिद्धांत नहीं है? ध्यान रखिएगा, यहाँ पूछ रहा है आपका शिक्षण योजना का सिद्धांत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, कभी-कभी क्या पूछता है वो नहीं पूछ लेता है, हम लोग लगा के आते हैं हाँ, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो इसका ऑप्शन है आयु और सेक्स, प्रोग्रेशन, वार्म अप, शिक्षा का, शिक्षक का अनुभव, ठीक है। यहाँ पूछा है क्या है, शिक्षण योजना का सिद्धांत पूछा नहीं है, ठीक है, ये नहीं पूछा है, तो ध्यान रखिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा वार्म अप, ठीक है, आपका वार्म अप हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, विचलन के मापों में सबसे अधिक विश्वसनीय किसे माना जाता है? विचलन के मापों में सबसे अधिक विश्वसनीय किसे माना जाता है? तो माध्य, बहुलक, माध्यिका, प्रमाप विचलन। तो इसका राइट आंसर है, एक सेकेंड, चलिए इसका राइट आंसर है प्रमाप विचलन, ठीक है। विचलन के मापों में सबसे अधिक, विचलन के मापों में सबसे अधिक विश्वसनीय आपका ये आप प्रमाप विचलन है, ध्यान दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, गोला फेंक प्रतियोगिता में, यहाँ पे गोली नहीं होगा, सॉरी, ठीक है, यहाँ पे आपका गोला फेंक प्रतियोगिता में गोला, ठीक है, यहाँ पे गोला हो जाएगा, ठीक। गोला फेंक प्रतियोगिता में गोला को दूर तक फेंकने के लिए कितने देख, फेंकने के लिए, यहाँ पे देखने नहीं होगा, फेंकने होगा, ठीक है। गोला फेंक प्रतियोगिता में गोला को दूर तक फेंकने के लिए कितने प्रक्षेपण, ध्यान दीजिएगा, कितने प्रक्षेपण कोण का प्रयोग किया जाता है, यहाँ पे कोण पूछा गया है, तो ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन क्या है, गोला फेंक प्रतियोगिता में गोला को दूर तक फेंकने के लिए कितने प्रक्षेपण कोण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका ऑप्शन है चालीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री, सौ डिग्री। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव डिग्री, पैंतालीस डिग्री, ठीक है। गोला फेंक प्रतियोगिता में गोला को दूर तक फेंकने के लिए पैंतालीस डिग्री का प्रक्षेपण कोण प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जब हम पैंतालीस डिग्री के कोण से हम जब गोला फेंकेंगे तो वो ज़्यादा डिस्टेंस पे जाएगा।
अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट भी कीजिए और इसको अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए ताकि मेरे वीडियो को और लोग भी दे सकें और इस Harshweta Singh यूट्यूब चैनल से जो फैमिली हमारी है उससे और लोग भी जुड़ सकें, हमारी फैमिली बड़ी हो। तो प्लीज़ इसको शेयर ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में कीजिएगा और अभी तक आप यहाँ तक बने हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 57, रिक्रिएशन शब्द में री का क्या अर्थ है? ठीक है, रिक्रिएशन में री शब्द का क्या अर्थ है? ऑप्शन है खोजना, मनोरंजन, पुनः, सौंपना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पुनः। ठीक है, रिक्रिएशन में री का अर्थ हो जाएगा पुनः। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 58। प्लीज़ अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 58 है, श्वसन क्रिया में हवा का पहला मार्ग बनाने वाली नलिकाएं निम्न हैं। श्वसन क्रिया में हवा का पहला मार्ग बनाने वाली नलिकाएं निम्न हैं। ऑप्शन है एल्वियोली, एक second, alveoli, lungs, trachea, bronchioles. ठीक है, तो इसका राइट आंसर है हमारा ट्रैकिया। ठीक है, आपका ट्रैकिया हो जाएगा। श्वसन क्रिया में हवा का पहला मार्ग ऐसे होता तो हमारा नोज़ हो जाता, लेकिन यहाँ पे नोज़ का ऑप्शन नहीं है तो सबसे पहले हमारा ट्रैकिया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 59, सीखने में व्यक्तिगत कारक है। सीखने में व्यक्तिगत कारक है अनुवांशिक कारक, उपयुक्तता, मनोवैज्ञानिक कारक, यह सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सीखने के व्यक्तिगत कारक हैं ये सभी। ठीक है, आपका अनुवांशिक कारक भी होता है। ठीक है, आपका अनुवांशिक कारक भी होता है, उपयुक्तता भी होता है, मनोवैज्ञानिक कारक भी होता है। ठीक, तो प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, Harshweta Singh चैनल को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 60, अनुसंधान प्रतिवेदन रिसर्च रिपोर्ट में प्राथमिक सामग्री में आता है। अनुसंधान प्रतिवेदन में प्राथमिक सामग्री में आता है, तो ये आपका इसका ऑप्शन हो जाएगा ग्रंथ सूची, परिणाम, विधि, आभार व्यक्त करना। ठीक है, ये पूछ रहा है कि प्राथमिक सामग्री में अनुसंधान प्रतिवेदन किस में आता है, तो ये आपका ऑप्शन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आभार व्यक्त करना। ठीक है, अनुसंधान प्रतिवेदन में प्राथमिक सामग्री में आता है आभार व्यक्त करना। ठीक है, आभार व्यक्त करने में आपका सबसे पहले आपका अनुसंधान प्रतिवेदन आता है। तो ये रहा आज की वीडियो का हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन और इस सीरीज़ का सिक्सटी क्वेश्चन हम लोगों ने कवर करा है। और अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को। और प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए। Okay, thank you so much and all the best.